हेलो दोस्तों, welcome to Dhauladhar updates YouTube channel. तो दोस्तों आज मैं आपके लिए हिमाचल प्रदेश की लेटेस्ट अपडेट इस वीडियो में लेके आया हूं। तो हिमाचल प्रदेश में जो दसवीं और बारहवीं कक्षाओं की जो प्री बोर्ड परीक्षाएं होने वाली हैं तो वो किस माह में कंडक्ट की जाएंगी, तो उसके बारे में पूरी जानकारी आपको इस वीडियो में बताऊंगा। और हिमाचल प्रदेश में जो आर्ट एंड फिजिकल टीचर्स की भर्ती के रिलेटेड जो अपडेट आई है तो उसके बारे में आपको बताऊंगा, क्योंकि मुझे काफ़ी सारे कमेंट्स भी आ रहे थे कि sir art and physical teachers की भर्ती के रिगार्डिंग कोई अपडेट आएगी तो आप जरूर बताएं। तो इस वीडियो में आपको मैं पूरी जानकारी बताऊंगा, तो वीडियो पर एंड तक बन रहे। अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को SUBSCRIBE कर दें और साथ में बेल आइकन को प्रेस कर दें ताकि आपको आगे आने वाली हिमाचल प्रदेश की हर लेटेस्ट अपडेट की नोटिफिकेशन हमारे चैनल द्वारा मिलती रहे। वीडियो पसंद आए वीडियो को लाइक करना बिल्कुल ना भूलें। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं और पूरी जानकारी आपको डिटेल में बताते हैं। तो सबसे पहले आर्ट एंड फिजिकल टीचर्स की रिक्रूटमेंट के बारे में बात कर लेते हैं। हिमाचल प्रदेश के सरकारी स्कूलों में जल्द कला और शारीरिक शिक्षकों की भर्ती होगी। सौ विद्यार्थियों से कम संख्या वाले स्कूलों में भी इन शिक्षकों के पद भरे जाएंगे। प्रारंभिक शिक्षा निदेशक शुभकरण सिंह ने कहा कि आरटीई में ऐसा नहीं लिखा गया है कि माध्यमिक स्कूलों में अगर बच्चों की संख्या सौ से कम है तो उन स्कूलों में कला और शारीरिक शिक्षकों के पद नहीं भरे जाएंगे। उन्होंने कहा कि जल्द भर्ती प्रक्रिया शुरू होगी। लंबे समय से सौ विद्यार्थियों से कम संख्या वाले माध्यमिक स्कूलों में कला और शारीरिक शिक्षकों के पद नहीं भरे जा रहे हैं। तो प्रदेशाध्यक्ष चमनलाल शर्मा की अध्यक्षता में शिक्षा निदेशक शुभकरण सिंह ने साथ निदेशालय में बैठक की। नौ सूत्रीय मांग पत्र पर चर्चा हुई। शिक्षा निदेशक ने कहा कि आरटीई में जिक्र है अगर माध्यमिक स्कूलों में दस सॉरी सौ या इससे अधिक बच्चे हों तो वहां प्राथमिकता से इन पदों को भरा जाएगा। शीघ्र ये पद भरने की प्रक्रिया शुरू की जाएगी। संघ के महासचिव देवदत्त शर्मा ने बताया कि शिक्षा निदेशक ने कहा कि शास्त्री तथा भाषा अध्यापकों की टीजीटी हिंदी, टीजीटी संस्कृत पद नाम देने बारे मामला शीघ्र कैबिनेट बैठक में लाया जाएगा। पदनाम केवल उन्हीं को मिलेगा जो बीए बीएड हैं। तीन फीसदी स्थानांतरण नीति में संशोधन कर समय अवधि तेरह साल से कम कर पाँच वर्ष करने का प्रयास शीघ्र शिक्षा सचिव को भेजा जाएगा। तो जो संशोधन कर समय की जो अवधि है अब पहले तेरह साल थी तो उसको कम कर जो है पाँच वर्ष करने का प्रस्ताव जो शिक्षा सचिव को भेजा जाएगा। इसके बारे में प्रदेशाध्यक्ष चमनलाल शर्मा ने कहा कि निरीक्षण निदेशक डायरेक्टर टीम के साथ वरिष्ठ कला अध्यापक को भी शामिल किया जाए।
बैठक में राज्य मुख्य सलाहकार दुर्गानंद, जिला कुल्लू के प्रधान गोविंद ठाकुर, सोलन के प्रधान कमलचंद, नरेश कुमार, बिलासपुर से कश्मीर चंद, शिमला से प्रदीप कांत शर्मा, राकेश कुमार, कांगड़ा से गुरदयाल सिंह, मंडी से नरेश कुमार, किन्नौर से किरण कुमार, कपिल देव विजय कुमार भी मौजूद रहे। तो अब बात कर लेते हैं जो हिमाचल प्रदेश की दसवीं और बारहवीं की प्री बोर्ड परीक्षाएं जो होने ही वाले हैं, तो उसके बारे में बात कर लेते हैं। हिमाचल प्रदेश के सरकारी स्कूलों में दसवीं और बारहवीं कक्षाओं की फरवरी 2021 में प्री बोर्ड परीक्षाएं होंगी। तो फरवरी में प्री बोर्ड परीक्षाएं ली जाएंगी। कोरोना संकट अगर दूर हो गया तो इन कक्षाओं के विद्यार्थियों को स्कूल में बुलाकर परीक्षाएं ली जाएंगी। अगर हालात में सुधार नहीं आया तो पूर्व की तरह प्री बोर्ड परीक्षाएं भी ऑनलाइन ही ली जाएंगी। मार्च में वार्षिक परीक्षाएं होने से पहले इन प्री बोर्ड परीक्षाओं के चलते विद्यार्थियों को तैयारी करने का मौका मिल जाएगा। शिक्षा विभाग ने प्री बोर्ड जो परीक्षाएं हैं कि तैयारियों के लिए जिला अधिकारियों को निर्देश जो है जारी कर दिए हैं। साल 2020 से शिक्षा विभाग ने निजी स्कूलों की तर्ज पर सरकारी स्कूलों में भी प्री बोर्ड परीक्षाएं करवाने का फैसला लिया था। इस साल पहली बार फरवरी में जो है शिक्षा विभाग ने दसवीं और बारहवीं कक्षा में प्री बोर्ड परीक्षाएं आयोजित की थी। अब इसी तर्ज पर दोबारा से फरवरी 2021 में इन परीक्षाओं को करवाया जाएगा। शिक्षा विभाग के अधिकारियों का मानना है कि प्री बोर्ड परीक्षाओं से बोर्ड परीक्षाओं की तैयारियों में जुटे विद्यार्थियों को अपनी तैयारियों का आंकलन करने का मौका मिलता है। जिन विद्यार्थियों के प्री बोर्ड परीक्षाओं में कम अंक आते हैं उन्हें सुधार लाने के लिए शिक्षकों को भी समय मिल जाता है। जिस विषय में विद्यार्थियों के अंक कम आते हैं उनकी अतिरिक्त कक्षाएं लगाकर सुधार किया जाता है, जिससे वार्षिक परीक्षाओं में विद्यार्थियों के परिणाम में सुधार आता है। शिक्षा सचिव राजीव शर्मा ने बताया कि प्री बोर्ड परीक्षाएं फरवरी 2021 में होंगी। परीक्षाएं किस तरह से ली जाएंगी इसको लेकर मंथन जारी है। कोरोना वायरस की स्थिति को देखते हुए परीक्षाओं का आयोजन होगा। तो दोस्तों ये थी आज की लेटेस्ट दो अपडेट्स जो मैंने आपको बताई। अगर आपको वीडियो पसंद है तो वीडियो को आप लाइक करना बिल्कुल ना भूलें और चैनल को SUBSCRIBE जरूर करें ताकि आपको आगे आने वाली हिमाचल प्रदेश की हर लेटेस्ट अपडेट की नोटिफिकेशन टाइम टू टाइम हमारे चैनल द्वारा मिल सके। और इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ जरूर से शेयर करें ताकि उनको पता लग सके आज की दो लेटेस्ट जो अपडेट आई हैं। और नीचे कमेंट करके जरूर बताएं जो ये मैंने दो अपडेट्स बताई जो आर्ट एंड फिजिकल टीचर्स के रिलेटेड, तो इसकी भर्ती कब तक हो जानी चाहिए इसके बारे में आप जरूर से कमेंट करें। और साथ में जो दसवीं और बारहवीं की जो बोर्ड प्री बोर्ड परीक्षाएं हैं वो इनको कब तक ले ली चाहिए, क्योंकि फरवरी तक इन्होंने बता रखा है, तो आप अपने हिसाब से बताएं क्योंकि कोरोना चला हुआ है तो आप सभी को पता ही है। तो आज की इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, जय हिमाचल।